हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज मैं encorate chrono 500 tablet की जानकारी लेकर आई हूँ। यह सन फार्मा कंपनी द्वारा निर्मित है और सोडियम वल्प्रोएट और वल्प्रोइक एसिड इस दवा का घटक है। यह दवा मिर्गी के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दो दवाओं का एक संयोजन है। एक न्यूरोलॉजिकल विकार है। यह मस्तिष्क की असामान्य गतिविधि को नियंत्रित करता है और नसों को आराम देता है। इसे भोजन के साथ लेना चाहिए। साथ ही डॉक्टर आपके लिए सही खुराक तय करते हैं। स्थिति स्थिर होने तक यह धीरे धीरे बढ़ सकती है। इस दवा को काम करने में कई सप्ताह लग सकते हैं, लेकिन लाभ पाने के लिए इसे नियमित रूप से लेना महत्वपूर्ण है। इसे लेना बंद न करें, भले ही ठीक महसूस करें, जब तक कि डॉक्टर सलाह न दें। अधिक दौरे पड़ सकते हैं या और विकार खराब हो सकते हैं। इस दवा के कुछ दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जैसे मतली, उल्टी, भूख में कमी या मसूड़ों की सूजन, सिर दर्द, नींद आना, कांपना या बालों का झड़ना और जिगर की चोट शामिल है। अधिकांश साइड इफ़ेक्ट बंद हो जाते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट रहते हैं और जल्द ही समाप्त नहीं होते हैं तो डॉक्टर को बतावें। वे प्रभावों को रोकने या कम करने में मदद कर सकते हैं। साथ ही इस दवा को लेने से पहले डॉक्टर को ज़रूर बताएँ कि आपको गुर्दे या यकृत की समस्याएँ या कोई और अन्य गंभीर बीमारियाँ हैं तो। साथ ही अपने चिकित्सक को यह भी बताएँ कि अन्य दवाओं के बारे में भी बताएँ जो आप उपयोग कर रहे हैं, जैसा कि अगर गर्भ निरोधक गोलियाँ कुछ प्रभावित हो सकती हैं या फिर गर्भवती हैं, स्तनपान करा रही हैं या फिर अगर और कोई गंभीर तकलीफ़ें हैं तो डॉक्टर को इसकी पूरी जानकारी देनी चाहिए। साथ ही इस दवा को लेते समय शराब से बचना चाहिए क्योंकि इससे दुष्प्रभाव हो सकते हैं। मिर्गी में यह दवा मस्तिष्क में विद्युत संकेतों को धीमा कर देता है जो दौरे का कारण बनता है। यह भ्रम, बेकाबू मरोड़ते और जागरूकता की हानि और भय, चिंता जैसे लक्षणों को कम करने में मदद कर सकता है। यह दवा सतर्कता कम कर सकती है और दृष्टि को प्रभावित कर सकती है या नींद आ या चक्कर आ सकता है। इन लक्षणों के होने पर वाहन न चलाएं। और अपने शरीर में लगातार स्तर को बनाए रखने के लिए इसे हर दिन एक ही समय पर लें।
और अपने डॉक्टर से बात किए बिना अचानक दवा लेना बंद न करें, क्योंकि इससे दौरे की आवृत्ति बढ़ सकती है। तो फ्रेंड, इस तरह से यह दवा उन रोगियों में दौरे का इलाज करने में मदद करती है जो मिर्गी से पीड़ित हैं। यह दवा एक निरोधी है और प्रभावी रूप से एक निश्चित प्रकार के मस्तिष्क रसायन को बढ़ाती है जो दौरे को नियंत्रित करती है। इस दवा को भोजन से पहले या भोजन के साथ लिया जा सकता है और इस दवा को कार्बोनेटेड ड्रिंक के साथ नहीं लिया जाना चाहिए क्योंकि गले में जलन हो सकती है। साथ ही दवा की खुराक मुख्य रूप से रोगी की उम्र, स्वास्थ्य, वजन और स्थिति की गंभीरता पर निर्भर करती है। और यह भी सलाह दी जाती है कि दवा को धीरे-धीरे डॉक्टर की सलाह से बंद करना चाहिए ताकि किसी भी जटिलता को रोका जा सके। तो फ्रेंड, इस तरह से encorate chrono chrono 500 tablet की जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि इसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके।